इस फ़िल्म की शुरुआत में हमें फ्यूचर यानी काफ़ी आगे का वक्त दिखाया जाता है, जहाँ पर हर चीज़ काफ़ी एडवांस्ड मॉडर्न है। हमें एक Sandra नाम की लड़की दिखाई गई, जो अपने दो साल के बेटे के साथ अपनी एडवांस गाड़ी में सफ़र कर रही थी। Sandra को ये गाड़ी उसके हस्बैंड ने गिफ्ट दी है और अब वो अपने बेटे के साथ अपने मदर इन लॉ के घर पर जा रही है, यानी अपने हस्बैंड की मॉम के घर। अब Sandra इस गाड़ी की फीचर्स को चेक करने लगती है मतलब कि इसमें क्या क्या है कौन कौन से फ़ंक्शन। उसे पता चलता है कि इसका एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा एडवांस ताकतवर है। वो देखती है कि मुझसे पहले इस गाड़ी में मेरे हस्बैंड ने सफ़र किया था, जहाँ वो अपने कुछ दोस्तों के साथ एक होटल गया था। उनके साथ एक लड़की भी थी। ये देखकर Sandra को काफ़ी अजीब लगा। उसे अपने हस्बैंड पर शक होने लगता है और फिर तभी उसके पास उसके हस्बैंड की वीडियो कॉल आती है, जो उसे बताने लगा कि इस गाड़ी की एक एप्लीकेशन है, जिसका नाम Monolith है। मैंने उसे तुम्हारे फ़ोन में डाउनलोड कर दिया है। वो इस गाड़ी की मेन एप्लीकेशन, इसलिए अब तुम अपने फ़ोन से भी इस गाड़ी को कंट्रोल कर सकती हो। Sandra को पता चला कि मेरा हस्बैंड एक होटल में है, जहाँ तभी कोई उसके होटल के कमरे का दरवाज़ा खटखटाता है। तब उसका हस्बैंड फ़ोन काट कर दरवाज़ा खोलने के लिए चला जाता है और अब यहाँ Sandra का शक पूरा यकीन में बदल गया था, यानी कि सच में मेरा हस्बैंड मुझे धोखा दे रहा है, वो किसी और के साथ ताल्लुक बना चुका है। रास्ते में Sandra एक स्टोर रूम में रुकती है कुछ सामान खरीदने के लिए। वो अपने बेटे के साथ स्टोर के अंदर गई, तभी वो देखती है कि बाहर एक आदमी उसकी गाड़ी के अंदर झाँक रहा है, पर क्योंकि वो फ़ोन से अपनी गाड़ी को कंट्रोल कर सकती है, इसीलिए उसने जल्दी से फ़ोन लिया। वो यहाँ पर गाड़ी का वॉल्ट मोड ऑन कर देती है, जिससे गाड़ी के अंदर अब कोई भी नहीं जा सकता, यानी कि गाड़ी अब पूरी तरह लॉक्ड होकर एक बंकर जैसी बन गई। फिर Sandra वहाँ पर सामान खरीदने लगी, देखती है कि मेरा बेटा यहाँ पर है ही नहीं। इस बात से वो काफ़ी डर गई, हर जगह अपने बेटे को ढूँढने लगती है, क्योंकि उसके बेटे को अस्थमा था, जिसे दमा भी कहती है, जो सांस की बीमारी होती है। और अब जब वो बाहर गई तो देखती है कि कुछ लड़कियाँ मेरे बच्चे के साथ खेल रही हैं। अपने बेटे को देखकर उसकी जान में जान आई, लेकिन लड़कियों पर उसे गुस्सा भी आ रहा था। वो जल्दी से अपने बच्चे को उठाती है और लड़कियों को उल्टा सीधा बोलने लगती है, जिस बात से लड़कियों को गुस्सा आ गया। वो Sandra की तरफ़ बढ़ने लगी, तब वो जल्दी से अपने बेटे को लेकर गाड़ी में बैठ जाती है और गाड़ी का बंकर वाला इन्हीं वॉल्ट मोड ऑन कर देती है। फिर कुछ ही देर के बाद यहाँ से अपने बेटे को लेकर चली जाती है। फिर तभी Sandra अपने बेस्ट फ्रेंड को कॉल करती है। उसके दोस्त ने बताया कि इस वक्त मैं एक होटल के कमरे में हूँ, मैं यहाँ पर अपने दोस्त के साथ हूँ जिसे मैं पसंद करती हूँ। Sandra यहाँ पर समझ जाती है कि हो ना हो मेरी दोस्त मेरे हस्बैंड के साथ ही है, इन दोनों का ही आपस में चक्कर चल रहा है। Sandra को तभी महसूस हो गया कि मेरे दोस्त के पास कोई बैठा हुआ है, इसीलिए वो अपने दोस्त को काफ़ी कहती है कि जो तुम्हारा दोस्त है जिसे तुम पसंद करती हो, मुझे भी दिखाओ ना उसे, उसका चेहरा दिखाओ। लेकिन उसकी दोस्त ये सुनकर काफ़ी हैरान रह गई, उसका चेहरा नहीं दिखाती और फ़ोन को काट देती है, जिस बात से Sandra को बहुत गुस्सा आया। यहाँ तो पूरी तरह उसका शक यकीन में बदल गया। उस बेचारे की परेशानियाँ बढ़ती ही जा रही थी। कुछ ही देर में वो मदर इन लॉ के घर भी पहुँच गई, लेकिन अब वो फैसला करती है कि मैं घर में जाने की बजाय उस होटल में जाऊँगी जहाँ पर मेरा हस्बैंड और मेरी दोस्त है, ताकि ये उन्हें रंगे हाथों पकड़ सके। और अब वो अपनी गाड़ी को फुल स्पीड के साथ उस तरफ़ भगाने लगती है। गाड़ी का एआई उसे बताता है कि आगे एक्सीडेंट हुआ है, इसलिए हमें दूसरे रोड से जाना चाहिए। पर क्योंकि Sandra को जल्द से जल्द होटल में जाना था, इसीलिए वो एआई को कहती है कि मुझे सबसे छोटा रास्ता बताओ। एआई जब उसे शॉर्टकट बताता है तो वो उसी छोटे रास्ते पर अपनी गाड़ी लेकर निकल जाती है। काफी स्पीड से चला रही थी क्योंकि ये जगह एक रेगिस्तानी इलाका था, चारों तरफ बहुत अंधेरा था, इसीलिए उसे कुछ भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था। और अब Sandra जो बहुत ज्यादा टेंशन में थी वो सिगरेट जला लेती है। सिगरेट के धुएं से एआई को लगने लगा जैसे गाड़ी में आग लग गई है, इसलिए वो गाड़ी के इमरजेंसी मोड को ऑन कर देता है। हालांकि Sandra ने एआई को कहा भी कि मैंने सिर्फ सिगरेट जलाई है, यहाँ पर कोई आग वाग नहीं लगी, लेकिन एआई उसकी बात को समझ ही नहीं पाता, इसलिए Sandra गाड़ी के पूरे सिस्टम को मैनुअल कर देती है, यानी गाड़ी के कंट्रोल को अपने हाथ में ले लेती है, यानी कि अब वो इसे अपनी मर्जी से चलाने वाली थी। तभी Sandra का बेटा भी खांसने लगा क्योंकि उसे अस्थमा है तो धुएं को वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसे सांस लेने में मसला हो रहा था, इसीलिए Sandra अपने सिगरेट को गाड़ी से बाहर फेंक देती है और क्योंकि उसका बच्चा रो रहा था इसीलिए वो अपना मोबाइल उसे दे देती है। और फिर तभी अचानक गाड़ी से आकर कुछ टकरा जाता है जिससे गाड़ी रुक गई। यह पता चला कि ये गाड़ी इतनी मजबूत है कि अगर इसे पहाड़ के ऊपर से भी गिरा दिया जाए तो इसे कुछ भी नहीं होगा। फिर अब यहाँ पर हालांकि Sandra को गाड़ी से उतरना नहीं चाहिए था, लेकिन वो फिर भी उतर कर बाहर आई ये देखने के लिए कि आखिर गाड़ी के आगे क्या आया जो अब गाड़ी के नीचे दबा हुआ है। वो गाड़ी से बाहर इसलिए आई थी क्योंकि गाड़ी का पूरा सिस्टम अब मैनुअल था। वो देखती है कि उसकी गाड़ी के नीचे एक हिरन है। अब उसका बेटा जो गाड़ी के अंदर ही बैठा हुआ था वो Sandra के मोबाइल में Monolith ऐप को खोल देता है और गलती से उस बंकर वाले वॉल्ट मोड को ऑन कर देता है, जिससे गाड़ी एक बार फिर से पूरी तरह बंद हो जाती है, लॉक्ड हो जाती है। ये बहुत बड़ी मुसीबत की बात थी क्योंकि इसका मतलब था कि अब कोई ना गाड़ी से बाहर जा सकता है और न ही बाहर से कोई गाड़ी के अंदर आ सकता है। ये देखकर Sandra काफी घबरा गई, जल्दी से गाड़ी के पास आती है, अपने बेटे को देखने लगी जो अभी ठीक था। वो सोचने लगती है कि अब मैं गाड़ी का दरवाजा कैसे खोलूं। वो पेड़ की टहनी से हाथों से भी उसे खोलने की कोशिश करती है लेकिन कोई फायदा नहीं होता। Sandra देखती है कि मेरे बेटे ने अभी भी उसी एप्लीकेशन को ही खोला हुआ है। बेदिहानी में वो उसे ये समझाने की कोशिश करती है कि किसी तरह वॉल्ट मोड को ऑफ कर दे, लेकिन जाहिर है वो बच्चा सिर्फ दो साल का ही था तो इन बातों को समझना उसके लिए नामुमकिन था। जहाँ तभी अचानक उसके बेटे के हाथ से मोबाइल छोड़कर नीचे गिर जाता है और अब वो फोन भी नहीं उठा सकता क्योंकि उसे सीट बेल्ट लगी हुई थी और अब बच्चा अपनी सीट बेल्ट को भी नहीं खोल सकता था। बाहर Sandra बहुत परेशान हो जाती है। वो एक पत्थर उठाकर गाड़ी का शीशा तोड़ने की कोशिश करती है, पर जाहिर है ये दुनिया की सबसे मजबूत और महफूज गाड़ी थी तो इसके शीशे को भी तोड़ना नामुमकिन था। Sandra बहुत ज्यादा घबरा जाती है। उसे याद आया कि मैंने पीछे एक पावर हाउस देखा था, इसीलिए ये जल्दी से भागकर वहाँ पर जाती है मदद मांगने, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं होता। वहाँ पर एक फोन भी था जो उठाकर जल्दी से Sandra मदद मंगवाने लगती है, पर पता चला कि ये फोन भी खराब है, इसलिए एक बार फिर वो गाड़ी की तरफ जाने लगी। पर उसे एहसास हुआ कि मेरे आसपास कोई जानवर है। वो काफी डर गई, जल्दी से भागी, गाड़ी की छत पर चढ़ के बैठ जाती है। जब उसने चारों तरफ लाइट मारकर देखा तो उसके पीछे सच में एक जानवर पड़ा हुआ था, पर अब वो इतनी आसानी से उसकी जान छोड़ने वाला नहीं था। वो गाड़ी के आसपास घूमने लगता है, Sandra को पकड़ने के लिए। ये देखकर Sandra को एक आइडिया आया। वो एक कुल्हाड़ी लेकर गाड़ी पर जोर से देकर मारती है, जिससे गाड़ी का अलार्म बजने लगा। उसकी तेज आवाज सुनकर वो जानवर वहाँ से भाग जाता है और ऐसे ही फिर रात गुजर गई। जैसे ही सुबह हुई, Sandra देखती है कि जहाँ पर मेरी गाड़ी खड़ी हुई है वहाँ पर दूर दूर तक बस रेगिस्तान ही है, जिसका मतलब साफ था कि आसपास से तो इनको कोई मदद मिल ही नहीं सकती। तभी उसे याद आया कि मैंने रास्ते में एक एयरपोर्ट का बोर्ड भी देखा था। वो सोचती है कि मुझे वहाँ से मदद मिल सकती है और उसे थोड़ी तसल्ली हुई। लेकिन अब बाहर का टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ने लगता है, जबकि गाड़ी के अंदर उसके बेटे ने काफी मोटे कपड़े पहने हुए थे, जिस वजह से उसे काफी गर्मी लगने लगती है। बच्चा घबराहट से रो रहा होता है। Sandra को कुछ समझ नहीं आता कि अब मैं क्या करूं, इन हालात में उसकी मदद कैसे करूं। उसे ख्याल आया, वो अपनी जैकेट उतार कर ऊपर सनरूफ पर रख देती है, क्योंकि ऊपर वाले शीशे से ही अंदर धूप जा रही थी और बच्चे को गर्मी लग रही थी। और अब Sandra एयरपोर्ट की तरफ बढ़ने लगती है। काफी घंटों तक चलने के बाद भी उसे कोई एयरपोर्ट का निशान नहीं दिखता। बेचारी बहुत ज्यादा थक गई थी, उसे काफी प्यास भी लग रही थी, जिस वजह से उसकी हालत खराब होने लगी थी। लेकिन खुशकिस्मती से उसे यहाँ पर एक नदी मिल जाती है। वहाँ जाकर Sandra खूब पानी पीती है, गर्मी लगने की वजह से अपने ऊपर भी डालती है, जिससे उसकी हालत कुछ बेहतर हुई और एक बार फिर वो आगे बढ़ना शुरू हो जाती है। और थोड़ी ही देर के बाद वो एयरपोर्ट पर भी पहुँच जाती है। लेकिन यहाँ आकर उसने देखा कि ये एयरपोर्ट तो एक वीरान एयरपोर्ट है, जहाँ पर कुछ टूटे फूटे खराब प्लेन्स के अलावा कुछ भी नहीं है। वो प्लेन के अंदर गई, रेडियो उठा लेती है ताकि इसके जरिए वो कोई मदद मंगवा सके, लेकिन बदकिस्मती से ये रेडियो खराब होता है। उसे यहाँ पर एक बोतल मिली, जिसे लेकर वो प्लेन से नीचे उतर जाती है। उसने प्लेन के दो टायर भी जला दिए थे, जिसके बाद वो आगे बढ़ गई। टायर उसने इसलिए जलाए थे ताकि वहाँ आग और धुआं देखकर कोई इनकी मदद करने के लिए इस तरफ आ जाए। Sandra अब बोतल लेकर नदी तक आ गई, जहाँ से वो खूब पानी भरने लगती है। और जैसे ही वो अपनी गाड़ी के पास पहुंची, देखती है कि मेरी जैकेट जो मैंने सनरूफ के ऊपर डाली थी वो नीचे गिरी पड़ी है, जो देखकर वो डर गई। उसे अपने बच्चे की फिक्र होने लगती है, इसलिए वो भागकर गाड़ी की तरफ बढ़ने लगी। गाड़ी के पास आकर देखती है कि गर्मी की वजह से मेरा बेटा बेहोश हो गया है, साथ ही उसकी हालत भी काफी खराब है, इसीलिए वो अपने साथ लाया हुआ पानी गाड़ी के ऊपर डाल देती है ताकि टेम्परेचर थोड़ा कम हो सके। अब हालांकि गाड़ी का फैन चल रहा था, पर एसी ना चलने की वजह से उसके बच्चे को इतनी गर्मी लगी कि वो बेहोश हो गया। यहाँ Sandra को एक आइडिया आया। वो गाड़ी की फ्रंट सामने वाली साइड जहाँ वेंटिलेशन होती है, हवा अंदर जाती है, वहाँ पर वो आग लगाकर धुआं पैदा करती है ताकि धुआं अंदर जाए और गाड़ी अपनी खिड़कियों को खोल दे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, बल्कि इसका उल्टी होता है। जब धुआं अंदर जाता है तो गाड़ी का ऑटोमेटिक सिस्टम बजाय खिड़कियों को खोलने की वेंटिलेशन को ही बंद कर देता है, जिससे थोड़ी बहुत हवा जो पहले अंदर जा रही थी वो भी अब जाना बंद हो जाती है, जिस वजह से Sandra काफी दुखी होकर रोने लगती है। वो इतनी परेशान हो गई थी कि फौरन उठी, हथौड़ा लेकर गाड़ी पर हमला कर देती है। कई बार उसने हथौड़े से गाड़ी पर मारा, लेकिन उस पर एक खरोच तक नहीं आई, जिससे यहाँ ये बात क्लियर हो गई कि इस गाड़ी को किसी भी तरह से तोड़ा नहीं जा सकता। और अब Sandra पूरी तरह से थक हार कर वहीं पर लेट जाती है, जिसके बाद दिखाया गया कि कहानी में कुछ साल गुजर गए हैं, जहां Sandra अपने husband के साथ इसी जगह पर आती है, क्योंकि उस गाड़ी वाले हादसे में उसके बेटे की मौत हो गई थी, जिसके बाद Sandra ने उसे यहीं पर दफन कर दिया था। यहाँ उसका husband कहता है कि तुमने हमारे बच्चे को मारा है, तुमने ही उसे गाड़ी के अंदर बंद कर दिया था। जो सुनकर Sandra काफी रोने लगती है और अचानक ही अब Sandra की आंख खुल जाती है, क्योंकि ये सब कुछ वो सिर्फ सपने में ही देख रही थी। उसे फौरन अपने बच्चे का ख्याल आया। गाड़ी के पास आकर वो देखती है कि मेरा बेटा एक ही पोजीशन में बैठा हुआ है, वो जरा भी हरकत नहीं कर रहा, बिल्कुल जैसे पत्थर बन के बैठा है। Sandra की आंखों में दुख साफ नजर आ रहा था, क्योंकि वो समझ गई थी कि अब मेरा बेटा सच में मर गया है, हमारे साथ इस दुनिया में नहीं रहा। अब दुखी होते हुए वो अपने बच्चे को कहती है कि तुम तो सीधा हेवन जन्नत में जाओगी, जबकि मैं हेल जहन्नुम में जाऊंगी। वो रो ही रही थी, लेकिन तभी अचानक वो देखती है कि मेरे बच्चे की उंगलियां हिल रही हैं, जिससे उसकी जान में जान आ गई कि शुक्र है मेरा बच्चा जिंदा है। अब वो जिंदा तो था, लेकिन उसकी हालत काफी खराब हो गई थी। Sandra भी अपने बच्चे को देख ही रही थी कि तभी वो जानवर फिर से आ गया, उस पर हमला कर देता है। तब उसे बचने के लिए एक बार फिर Sandra गाड़ी के ऊपर चढ़ जाती है, लेकिन क्योंकि छत बहुत ज्यादा गर्म थी इसलिए वो जल्दी से उतरकर गाड़ी के नीचे आ जाती है। लेकिन यहाँ पर भी वो जानवर आकर उस पर हमला कर देता है। पर कुछ ही देर में Sandra को इस बात का एहसास हो गया कि गाड़ी के नीचे जो हिरन फंसा हुआ है वो जानवर उसके लिए आया है, इसीलिए वो हिरन को निकाल कर जानवर के सामने फेंक देती है। और अब जैसे हिरन वहाँ से हटा, गाड़ी पीछे की तरफ खिसकने लगती है। ये देखकर Sandra जल्दी से उठी, गाड़ी के पीछे आकर खड़ी हो गई, उसे रोक देती है। फिर उसने पत्थर का सहारा भी लगा दिया ताकि गाड़ी पीछे न जाए, क्योंकि वहाँ पर खाई थी। और अब तभी Sandra के दिमाग में एक आइडिया आया। वो सोचती है क्यों ना मैं गाड़ी को ऊपर से नीचे फेंक दूं ताकि गाड़ी के एआई सिस्टम को यकीन हो जाएगा कि सच में एक्सीडेंट हुआ है, इसीलिए वो दरवाजे खोल देगा, क्योंकि उसने कंपनी से इस बारे में सुना भी था। साथ ही उसे इस बात का भी यकीन था क्योंकि ये गाड़ी बहुत मजबूत है, तो गाड़ी को ऊपर से नीचे फेंकने के बाद भी उसके बच्चे को कुछ नहीं होगा। और अब Sandra ऐसे करती है, वो पहले पत्थर को हटाती है, फिर गाड़ी को धकेलते हुए खाई में नीचे फेंक देती है। और अब जब गाड़ी हवा में थी तो एआई सिस्टम को पता चल गया था कि गाड़ी हवा में है, जिसका मतलब है कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है, इसलिए गाड़ी अपने मोशन सेंसर को ऑन कर देती है, जिससे होता ये है कि गाड़ी खुद ब खुद बैलेंस में आ जाती है और बिल्कुल सीधी आकर ही जमीन पर लैंड होती है। आसपास बस धुआं उड़ रहा था। Sandra जल्दी से नीचे आ गई। धुएं को देखकर वो काफी डर जाती है, लेकिन जैसे गाड़ी के पास आई वो ये देखकर काफी हैरान रह गई कि गाड़ी इतने महफूज तरीके से लैंड हुई है। और एक अच्छी बात, अब दरवाजा भी खुल गया था, क्योंकि गाड़ी को डिजाइन ही इस तरह किया गया था कि जब लगे कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है ये अपने दरवाजे खुद ब खुद खोल देगी, यानी कि दरवाजे अनलॉक्ड हो जाएंगे। और अब Sandra अपने बेटे को गाड़ी से बाहर निकालती है। वो उसके सारे कपड़े उतार कर उसे छांव में लेकर बैठ जाती है ताकि उसे ठंडक महसूस हो। लेकिन अभी भी बच्चे की हालत काफी खराब थी, जबकि गाड़ी एक बार फिर से खुद को रिबूट कर देती है। और अब जैसे गाड़ी रिबूट हुई वो चलने की दोबारा काबिल हो जाती, इसलिए Sandra जल्दी से अपने बच्चे को लेकर गाड़ी में बैठ गई। वो गाड़ी के एक मोड को जैसे ऑफ करती है, गाड़ी के टायर उड़ जाती है। Sandra के सामने कुछ चट्टानें थी जिन पर वो बिना डरे चलना शुरू हो जाती है, क्योंकि वो जानती थी कि ये गाड़ी किसी भी रोड पर आसानी से चल सकती है। और अब Sandra गाड़ी की स्पीड काफी तेज कर लेती है। काफी मुश्किल चट्टानों को पार करने के बाद आखिर वो मेन रोड तक आ ही जाती है। यहाँ से सीधा Sandra अपने बेटे को हॉस्पिटल लेकर गई और कुछ ही देर में उसका बच्चा बिल्कुल ठीक नॉर्मल हो जाता है और इस तरह Sandra ने अपने बच्चे की जान बचा ली, जिससे वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। ये सोचकर कि आखिर आज मैंने एक माँ होने का फर्ज पूरा कर दिया है, अपने बच्चे के लिए जो मैं कर सकती थी मैंने किया। Sandra को अब तक ये बात भी कंफर्म हो गई थी कि सच में मेरा हस्बैंड मुझे धोखा दे रहा है और उसका ताल्लुक सच में मेरी दोस्त के साथ ही है और अब वो ये फैसला करेगी कि मुझे अपने हस्बैंड के साथ रहना है या फिर नहीं, या फिर वो ऐसे ही अपने बच्चे के साथ आगे की जिंदगी गुजारे। इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।